हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का Nursing Education के इस ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर मैं एच आर चौधरी आप सभी का दोस्तों बहुत बहुत हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, यहाँ पर एनएचएम से, नेशनल हेल्थ मिशन से एक शानदार सी एच ओज़ की वैकेंसीज दोस्तों रिलीज़ कर दिया गया है। अब ये वैकेंसीज रहने वाली हैं, आपको पता है हर एक स्टेट में अलग अलग वैकेंसीज आती हैं और उनका नाम भी अलग अलग देते हैं, एम एल एच भी देते हैं कहीं तो कहीं सी एच ओज देते हैं। तो हर प्रकार की अलग अलग उनकी स्टेट की पॉलिसी होती है, उसके आधार पर जो है सैलरी में भी आपको पता है कि त्रिपुरा की अलग है, राजस्थान की अलग है, जिसमें जो स्टेट चाहता है वो वैसे कर रहा है, ठीक है। बाकी दोस्तों अब सी एच ओ की वैकेंसीज है, इसमें क्या पोस्ट रहने वाली हैं, कौन अप्लाई कर सकते हैं, कैसे अप्लाई करना है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, जो तमाम जानकारी है वो Nursing Education के द्वारा सबसे पहले आपको बताई जाती है और आप बता रहे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों डेट की बात करें ऑफिशियली नोटिफिकेशन की, तो 10 मार्च 2022 को ये नोटिफिकेशन दोस्तों जारी हुआ है और इसके एडवर्टीजमेंट नंबर है वो यहाँ पर आप दोस्तों मेंशन किए हुए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं number N H M oblique admin one oblique four zero double one oblique two zero one nine और oblique S V M S U, ये इसके दोस्तों एडवर्टाइजमेंट नंबर है। नेम ऑफ पोस्ट है mid level service provider M L H P, mid level health provider या फिर मिड लेवल सर्विस प्रोवाइडर इन्होंने जो है पोस्ट का नाम रखा है। The centre for management development जो है सी एम डी है, on behalf on the national health mission Kerala invite application form eligible and qualified candidate for filling up the post of mid level health sorry mid level service provider staff nurses इन्होंने नाम रखा है in all fourteen district in national health mission. मतलब जो है फोर्टीन डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर वैकेंसीज रहने वाली हैं, जिसमें अलग अलग पोस्टों का डिवाइडेशन किया है, कहाँ पर कितनी पोस्ट हैं। तो टोटल जो पोस्ट हैं वो यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं, टोटल कितनी पोस्ट हैं, पंद्रह सौ छः पोस्ट है। जैसा कि मैंने आपको थंबनेल पे बता रखा है कि टोटल जो पोस्ट है वो पंद्रह सौ छः पोस्ट यहाँ पर दोस्तों रहने वाली हैं। तो दोस्तों अब बात करेंगे इसमें जो है आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन हम दोस्तों देखें तो ये आपने बीएससी नर्सिंग किया है या फिर GNM with one year post qualification experience as on first March 2022, एक मार्च 2022 के आधार पर आपको यदि जीएनएम के साथ एक साल का अनुभव है तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। और मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट देखें दोस्तों तो यहाँ पर कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर ये वैकेंसीज है वो रहने वाली हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट देखेंगे डेट फॉर ऑनलाइन एप्लीकेशन। आप सोच रहे हैं कि अब एप्लीकेशन कब भरे जाएंगे, तो start date for submitting online application की बात करें तो 11 मार्च 2022 10 बजे से स्टार्ट हो जो होंगे।
मतलब हो गए हैं और लास्ट डेट है वो आपकी 21 मार्च 2022 शाम को 5 बजे तक रहने वाली है। अब सैलरी की बात करें तो सत्रह हज़ार for four month during training period, मतलब जो ट्रेनिंग होगी आपकी उस दौरान चार मंथ के लिए जो है सत्रह हज़ार, बाद में सत्रह हज़ार प्लस एक हज़ार फिक्स ट्रेवल अलाउंस मिलेगा only after successful completion of training. Training जो करेंगे उन कंप्लीट होने के बाद में आपको जो है अठारह हज़ार रुपये मिलने वाले हैं, ठीक है। अब दोस्तों जनरल टर्म्स एंड कंडीशंस काफ़ी कुछ दे रखा है, आप अप्लाई कर सकते हैं। यदि आ, आ, इसमें इस, ऐसा तो कहीं नहीं लिखा है ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं या नहीं, बट जैसा मैं मेरे मुझे पता है कि जो वैकेंसी जाती है केरला के अंदर तो वहाँ के ही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आपको कुछ लगे तो आप ट्राई कर सकते हैं। I hope ये वीडियो दोस्तों आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। हाँ, यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं ये पंद्रह नंबर पॉइंट पे those M L S P who have complete the course community health nursing integrated B S C या post basic will be exempt from training and will be posted in the institute without an job training. मतलब यदि आपके पास ऑलरेडी ट्रेनिंग है तो आपको सीधा डायरेक्ट लिया जाएगा। अब यहाँ पर पंद्रह नंबर पे पॉइंट में आपको मेंशन कर रख दिया है। बाकी जो भी पॉइंट है आप पढ़ सकते हैं। ये पूरी पीडीएफ मैं अपने जो Telegram channel है वहाँ पर डाल दूंगा, लिंक है वो वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Thank you so much.